हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। बात करेंगे आज के एडिटोरियल सेशन की। इस ब्यूटीफुल मोटिवेशनल कोट से स्टार्ट करेंगे session. Go after your dream no matter how unattainable others think it is. अपने लक्ष्य का पीछा करें, लोग क्या कहते हैं उससे मतलब नहीं है। लोग आपसे कहेंगे कि ये लक्ष्य प्राप्त नहीं किया जा सकता, लोग आपसे कहेंगे कि कम से कम तुम इसे प्राप्त नहीं कर सकते, लोग इसे कहेंगे बहुत मुश्किल है, कैसे हो पाएगा। लेकिन आपको एक नहीं सुननी है, लगातार चलते जाना है, बढ़ते चलना है, जरूर जीत आपकी ही होगी। प्ले स्टोर से आप हमारी ऐप Ashish Classes डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार का इंटरफेस आपको नज़र आएगा और इसमें डिफरेंट प्रकार के पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट बैच नेक्स्ट वेंसडे को स्टार्ट होने वाला है, थर्ड ऑफ जून से स्टार्ट हो जाएगा बैच, तो उसका रजिस्ट्रेशन ओपन है, आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। एक बैच क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल का चल रहा है, जिसमें आपको न्यूज़पेपर से क्लोज टेस्ट और पैराजम्बल तैयार करके करवाए जाएंगे। इनकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी और जो वीडियो आपको मिलेंगे वो आपके पास लाइफ टाइम रहेंगे, तो ये कोर्स भी आप बाई कर सकते हैं। और जल्द ही नए वीक से, अगला वीक जो स्टार्ट होने वाला है मंडे से, मंडे को शायद आपको जो पिछले एडिटोरियल्स हैं उनका तीसरा पार्ट, एक और दो नंबर पार्ट अवेलेबल है ऐप पर, तीसरा पार्ट आपको जल्द ही उपलब्ध करवा दिया जाएगा। एक्सपोर्ट ब्लॉक्स के नाम से ये एडिटोरियल है और आज जैसे पहले हम एडिटोरियल स्टार्ट करेंगे, उसके बाद जो इसके बाकी बातें हैं, ग्रामर की बात है, वोकेबलरी की बात है, और वोकेबलरी का मैंने अंदाज चेंज कर दिया है। काफ़ी लोगों ने कमेंट किए थे, बहुत परेशानी आपको थी, डब्ल्यू पी एस ऑफिस किसी को नहीं मिल पा रहा था, शायद एक्सेस नहीं कर पा रहे थे वोकेबलरी को। कोई बात नहीं है, मैं लिख कर जिस प्रकार से पहले प्रोवाइड करवाया करता था वैसे ही आपको इस सेशन में मिलेगा। और साथ ही देखो, अब से आप ये भी शुरू करें कि आप समरी लिखें। मैंने काफ़ी दिनों तक आपको प्रेफिस और समरी लिख कर दिया है, अब आप लिखें, मैं आपकी हेल्प करूंगा, क्योंकि अल्टीमेटली आपको सीखना है। क्योंकि मेरे साथ भी मुझे तो समरी लिखना आता है, मैं लिख सकता हूँ प्रेफिस, लेकिन आपको सीखना है कि कैसे लिखा जाए। तो ये अंडरलाइन जो पार्ट है ना, उनकी मदद से आप समरी लिख सकते हैं। ये मैंने जो की सेंटेंसेज हैं, की चीज़ें हैं, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो सब मैंने अंडरलाइन कर दी हैं। तो इनकी हेल्प से इन पॉइंट्स को लेकर साधारण शब्दों में, अपने शब्दों में समरी लिखकर आप कमेंट कर सकते हैं। तो एक्सपोर्ट ब्लॉक्स के नाम से आज का एडिटोरियल है। एक्सपोर्ट ब्लॉक्स का मतलब होता है एक्सपोर्ट, और ब्लॉक्स का मतलब समूह होता है, है ना। तो एक्सपोर्ट ब्लॉक्स का मतलब हो गया एक्सपोर्ट होने वाले जो जो समूह हैं, जो जो चीज़ें हैं, उसके बारे में यह बात कर रखी है इस एडिटोरियल के अंदर। ब्लॉक का मतलब बाधित करना भी होता है, तो इसका मतलब यूँ भी निकालें कि एक्सपोर्ट बाधित हुआ है, तो ये भी हो सकता है। देखते हैं कि क्या इस बारे में आपको आर्टिकल में दे रखा है। तो यहाँ पे जो आपको लाइट ऑरेंज कलर में नज़र आ रहा है, ये मैंने हाईलाइट किए हैं सब्जेक्ट। इनको देखकर आपको वर्ब आगे दे रखी होंगी, वो वर्ब का संबंध इस सब्जेक्ट से होगा। सब्जेक्ट आपने फाइंड आउट कर लिया, वर्ब निकालना बहुत आसान है। और सेकंड पैराग्राफ मैं आपके लिए छोड़ता हूं कि वो पैराग्राफ में आप ये प्रोसेस दोहराएं। तो यहाँ पे कह रहा है कि India must not Miss out on the rise in world trade on the back of stimulus packages. Must का प्रयोग उस स्थिति में करते हैं जब आपको बाध्यता दर्शानी होती है, ये दर्शाना होता है कि ये काम तो करना ही पड़ेगा, अनिवार्यता है, कंपल्सन है, ऑब्लिगेशन है। तो भारत को miss out on, miss out on एक फ्रेज होती है, इसका मतलब होता है अवसर खो देना। तो भारत को यह अवसर नहीं खोना चाहिए, ठीक है। The rise in world trade, world trade मतलब वैश्विक व्यापार, द राइज का मतलब हो गया बढ़ोतरी, और राइज और रेज के बीच में डिफरेंस ये होता है। ये वैसे आज के जो एडिटोरियल में हमने बात करी है, इसके अंदर जो ग्रामर की बात हम करेंगे उसमें मैंने मेंशन किया इस पॉइंट को। राइज की तीनों फॉर्म्स राइज, रोज, रीजन होती है, रेज की तीनों फॉर्म रेज, रेज्ड, रेज्ड होती है। तो भारत को यहाँ पे क्या नहीं करना चाहिए, भारत को अवसर नहीं खोना चाहिए। किस चीज़ का, कि वैश्विक व्यापार में जो बढ़ोतरी हो रही है उसका अवसर नहीं खोना चाहिए। On the back of stimulus packages, और वैश्विक व्यापार में बढ़ोतरी अगर है, राइज है, तो किसके आधार पर है? बैक का मतलब होता है बेस, आधार। स्टिमुलस पैकेजेस, स्टिमुलस पैकेजेस होते हैं राहत कार्य के लिए जो पैकेजेस दिए हैं, जो प्रेरित करने वाले पैकेज हैं। स्टिमुलस का मतलब वैसे प्रेरित करना वाला होता है, है ना। तो स्टिमुलस पैकेजेस का मतलब हो गया वे पैकेजेस, वे आर्थिक पैकेजेस जो कि प्रोत्साहन के लिए दिए गए, प्रोत्साहन राशि कह सकते हो। तो पूरा विश्व चूंकि कोविड नाइन्टीन से जूझ रहा है, पूरा विश्व इकोनॉमी अगर बात करें तो इकोनॉमी में बिल्कुल क्रैश हो चुकी पूरी इकोनॉमी, पूरे वर्ल्ड वाइड अगर बात कर लें तो हर देश प्रयास कर रहा है कि अपने अपने देश में कुछ स्टिमुलस पैकेजेस की घोषणा हो रही, जैसे कि इंडिया में भी आपने देखा कि स्टिमुलस पैकेजेस की घोषणा की गई, ठीक है ना। तो स्टिमुलस पैकेजेस के दम पर क्या होगा कि वैश्विक जो पूरी अर्थव्यवस्था है उसमें बढ़ोतरी होगी और इस बढ़ोतरी का भारत को लाभ उठाना चाहिए, इस अवसर को खोना नहीं चाहिए, ये बात इसमें कर रखी है। आगे देखिए, official trade data for April released at the mid point of the finance ministry's five tranche package to salvage the economy in the throes of a pandemic induced lockdown was the grimmest in over two decades. तो ऑफिशियल ट्रेड डेटा है वो यहाँ पे बन गया है आपका सब्जेक्ट। तो ऑफिशियल ट्रेड डेटा मतलब ऑफिशियल जो आंकड़े हैं व्यापार के संदर्भ में, किसके लिए, अप्रैल मंथ के, released at the mid point of the finance ministry's five tranche packages. Tranche का मतलब होता है हिस्सा या भाग। ये रिलीज हुआ एट द मिड पॉइंट, बिल्कुल बीच में, किसके, वित्त मंत्रालय के जो पांच भागों के, पांच भाग में जो पैकेज की घोषणा की गई थी, वित्त, जो भी स्टिमुलस पैकेज की घोषणा पांच भागों में की गई थी। टू सैल्वेज, सैल्वेज का मतलब होता है बचाना, ठीक है, सेव करना, किसके लिए, अर्थ, अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए। इन द थ्रोज ऑफ, वो अर्थव्यवस्था जो संकट में है, इन द थ्रोज ऑफ का मतलब मुश्किल हालात में होना। अब पेंडेमिक इंड्यूस्ड लॉकडाउन, और थ्रोज किस कारण से है, यहाँ पे क्यों संकट है, तो pandemic throes lockdown, induced lockdown के कारण। इंड्यूस का मतलब प्रेरित करना कह सकते हो, ब्रिंग अबाउट कह सकते हो, कोज कह सकते हो कि ये कारण बना है। तो पेंडेमिक के कारण जो लॉकडाउन लगाया गया था उसके चलते जो अर्थव्यवस्था बिल्कुल खराब हालत में पहुंच चुकी थी, तो उसको बचाने के लिए वॉज द ग्रीमेस्ट। अब ये वॉज जो है वो उस डेटा को देखकर लग रहा है डेटा दोनों तरफ से हो सकता है, सिंगुलर भी डेटा होता है, प्लूरल भी डेटा होता है। वैसे आप जब नाउन पढ़ते हो तो वहाँ आपको ये मिलता है कि डेटा का जो सिंगुलर है वो डेटम होता है, लेकिन मॉडर्न इंग्लिश में डेटा ही यूज करते हैं, चाहे सिंगुलर करो चाहे प्लूरल करो। Was the grimest in over two decades, ये जो डेटा है ये ग्रीमेस्ट स्तर पे थे इन ओवर टू डिकेड्स, दो दशकों से अधिक समय की अगर बात कर लो, 20 सालों से ज़्यादा समय की बात कर लो, तो उसमें सबसे ज़्यादा खराब हालत में यही थे। ग्रिम जो शब्द है इसका मतलब डिज्मल है, ब्लीक है, ग्लूमी है, डिप्रेसिंग है। घबराए नहीं, मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा इस चीज़ को, स्क्रीनशॉट देने का टाइम दूंगा आपको। तो ग्रीमेस्ट जो शब्द है ग्रिम, इसी का ही, अ, दे रखा है आपको। ग्रिम का मतलब होता है ब्लीक, डिज्मल, ग्लूमी, डिप्रेसिंग, मतलब कह सकते हो बहुत ही खराब हालत में। एक बार फिर से देख लीजिए क्या बोलना चाह रहा है। तो कह रहा है official trade data April month के लिए जो रिलीज किए गए वित्त मंत्रालय के जो फाइव ट्रेंच पैकेज था, पांच हिस्सों में जो पैकेज को घोषणा हुई थी उसके बिल्कुल बीच में जो यहाँ पे ऑफिशियल डेटा रिलीज किए गए। और ये पैकेज की घोषणा किस लिए हुई थी? इकोनॉमी को बचाने के लिए। इकोनॉमी कौन सी जो मुश्किल हालात में थी, मुश्किल हालात में क्यों थी, तो ये सब कुछ जुड़ा हुआ है पेंडेमिक के कारण जो लॉकडाउन लगा था उस कारण से। तो वो जो डेटा था वो यहाँ पे सबसे खराब स्तर के डेटा सामने आए हैं, 20 सालों में ऐसे डेटा कभी सामने नहीं आए हैं, ये कहना चाह रहा है। इसके बाद देखिए, merchandise exports had collapsed by over 60% and imports contracted only slightly less. Merchandise का मतलब वस्तुएं होती हैं, एक्सपोर्ट्स का मतलब हो गया निर्यात। तो वस्तुओं का निर्यात जो है हैड कोलैप्स्ड, ये यहाँ पे धराशायी हुआ था। कोलैप्स का मतलब इसमें गिरावट आई थी। हैड कोलैप्स्ड पास्ट परफेक्ट है। बाई ओवर 60% कब कहाँ तक की गिरावट आई थी? 60% तक की। एंड इंपोर्ट्स कॉन्ट्रैक्टेड, और इंपोर्ट जो है वो यहाँ पे सिकुड़ गया था। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब संकुचन होना, गिरना, डिमिनिश होना। ओनली स्लाइटली लेस, केवल हल्के फुल्के मतलब बहुत कम कह सकते हो। स्लाइटली लेस का मतलब हल्का फुल्का, तो ये एडवर्ब है, लेस यहाँ पे एडजेक्टिव है, लेस का मतलब कम, थोड़ा सा कम केवल। तो आयात तो है, घटा तो है आयात, लेकिन थोड़ी सी घटा है, लेकिन निर्यात है वो 60% ज़्यादा यहाँ पे घट गया है। ओवर जो है वो मोर देन के लिए लगता है, हमने ओवर के यूसेस डिस्कस किए हुए हैं प्रीवियस सेशंस में, तो यहाँ पे ओवर का प्रयोग मोर देन के अर्थ में 60% से अधिक। तो देखो किसी भी देश का निर्यात जो है वो ज़्यादा अगर है तो इसका मतलब देश की अर्थव्यवस्था बिल्कुल सुदृढ़ हालत में है। देश का आयात ज़्यादा है तो डिपेंड करता है दूसरे कंट्रीज़ पर। तो यहाँ पे समझ लीजिए कि किस तरह के हालात हैं। तो एक बार फिर देख लीजिए कि वस्तुओं का जो निर्यात है वो यहाँ पे 60% से अधिक उसमें गिरावट आई है, जबकि इंपोर्ट है, गिरावट तो उसमें भी है लेकिन हल्की फुल्की गिरावट दर्ज की गई है।
Only two of India's thirty biggest export products clocked positive growth, iron ore and pharmaceuticals, the latter by just a quarter of a percent. अब कह रहा है कि कौन से दो सेक्टर हैं जहां पे एक्सपोर्ट थोड़ा सा बढ़ा है, बाकी सब में तो गिरा है। तो ये कह रहा है कि ओनली, केवल two of India's thirty biggest, Bharat के जो सबसे बड़े एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स हैं, जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होते हैं भारत के, तीस प्रोडक्ट की बात कर रहा है, उनमें से केवल दो ने ही यहाँ पे पॉजिटिव ग्रोथ दर्शाई है। क्लॉक का मतलब यहाँ पे समय के साथ ग्रोथ दर्शाई है। और कौन-कौन से वो प्रोडक्ट्स हैं? एक तो है लोह अयस्क, आपने हेमेटाइट नाम सुना होगा, लोहे अयस्क होता है ना, कभी आपने साइंस में F E two O three सब पढ़ा होगा। एंड फार्मास्यूटिकल्स, और फार्मास्यूटिकल्स मतलब दवाइयाँ वगैरह, केवल इसकी बात कर लो तो इन दो में थोड़ी बहुत बढ़ोतरी है, अदरवाइज सब में गिरावट है, क्योंकि सिक्सटी परसेंट से अधिक गिरावट है, डेफिनेटली सबके सब चपेट में आ गए। The letter, letter है वो सीक्वेंस के लिए आता है, क्रम के लिए आता है, तो ये लेटर किसके लिए आ रहा है? ये फार्मास्यूटिकल्स के लिए आ रहा है, क्योंकि सीक्वेंस में बाद वाला तो ये पहला और ये बाद वाला। तो कह रहा है बाद वाला जो है by just a quarter of a percent, इसमें कितनी यहाँ पे बढ़ोतरी हुई है? केवल just a quarter of a percent, एक परसेंट का एक क्वार्टर मतलब एक बट्टा चार, तो यूं कह दो जीरो पॉइंट टू फाइव, केवल इतनी परसेंट की बढ़ोतरी ही हुई है दूसरे वाले में, मेडिसिन वाले सेक्टर में। बाकी आयरन आयस थोड़ा सा ठीक हालत में है। तो कह रहा है केवल जो भारत के सबसे बड़े तीस बिगेस्ट एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स हैं, निर्यात करने वाले प्रोडक्ट्स हैं, उनमें केवल दो ने ही यहाँ पे पॉजिटिव ग्रोथ दर्शाई है। उनमें से एक लोह अयस्क है, दूसरा फार्मास्यूटिकल्स है, और बाद वाले में तो केवल जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट की बढ़ोतरी हुई है, thanks to the sharp dip in global oil prices. और कारण क्या है? Thanks to का भी मतलब बताया गया है, लास्ट में हम बात करेंगे। Thanks to का मतलब होता है कि ये ओइंग टू है, एज ए रिजल्ट ऑफ है, ड्यू टू है, बाय वर्च्यू ऑफ है, किस कारण से है? तो किस कारण से है? The sharp dip in global oil prices. Sharp का मतलब बहुत तेज, बहुत ज्यादा, डिप का मतलब गिरावट, किसमें? ग्लोबल ऑयल प्राइसेस। तो वैश्विक तेल की कीमतों में बहुत ज्यादा गिरावट आई थी, इस कारण से ऐसा हुआ है। Higher volumes of petroleum exports, तो कह रहा है जो बहुत ज्यादा मात्रा है, higher volumes of petroleum exports, volume का मतलब मात्रा होता है, पेट्रोलियम एक्सपोर्ट्स की बहुत ज्यादा मात्रा जो है did not help much in value terms, तो इसने भी वैल्यू टर्म्स में ज्यादा हेल्प नहीं की है, ठीक है। Higher volumes of petroleum exports, तो बहुत ज़्यादा मात्रा में जो पेट्रोलियम एक्सपोर्ट है उसने did not help much, ज़्यादा हेल्प नहीं की है इन वैल्यू टर्म्स, अगर वैल्यू की बात की जाए तो, ठीक है, इस कारण से कह रहा है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि किस कारण से ये सब कुछ है, तो कह रहा है कि बहुत तेज गिरावट देखने को मिली थी पूरे वैश्विक तेल की कीमतों में, और higher volumes of petroleum products है तो ये सब्जेक्ट है इसका, did not help इसकी वर्ब है। तो बहुत अधिक मात्रा में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का जो एक्सपोर्ट्स है उसने यहाँ पे ज़्यादा हेल्प नहीं की है वैल्यू टर्म में, ठीक है। आगे देखो, कहने का मतलब समझ गए क्या आप? भी देखो यहाँ पे इस कारण से ये हुआ, क्योंकि देखो कीमतें बहुत कम हो गई। अब कीमतें बहुत कम हो गई तो आपने सामान बहुत ज़्यादा बेचा, और सामान ज़्यादा बेचने के बावजूद भी रेवेन्यू आया वो कम आया, समझ रहे हो। एक तो क्या है, कीमत पचास रुपये है किसी की और आपने सौ चीज़ें बेच दी, ठीक है, तो ये टोटल कलेक्शन हो गया पाँच हज़ार रुपये का। और एक तरफ आपकी कीमत ही पाँच रुपये है और आपने बेच दी एक हज़ार, ठीक है, तो भी पाँच हज़ार ही है, तो बिक्री तो बहुत ज़्यादा हुई है, लेकिन फिर देखो यहाँ पे ज़्यादा हेल्प थोड़ी ना मिली, इतना तो यहाँ सौ वस्तुएं बेचने से ही था। तो वो हुआ कि यहाँ पे पेट्रोलियम एक्सपोर्ट ज़्यादा हुआ भले ही, लेकिन फिर भी ज़्यादा हेल्प नहीं मिली, वैल्यू इतनी मतलब बढ़ी नहीं। कारण इसका यही था कि तेल की कीमतें बहुत ज़्यादा गिर गई, ठीक है, तो कारण के लिए thanks to का प्रयोग किया। ये अंडरलाइन पार्ट है या कुछ की पॉइंट्स हैं आज के, इससे आप समरी लिख सकते हो। जैसे हमने ऊपर वाले अंडरलाइन पार्ट की बात की, तो देखो यहाँ से शुरू होता है कि भी वैश्विक आधार पर चीज़ें जो है ना वो यहाँ पे ठीक चल रही हैं, क्योंकि स्टिमुलस पैकेज सब सरकारों ने घोषित किया है, तो इसका मतलब इस अवसर का अवसर का भारत को लाभ उठाना चाहिए, यहाँ से शुरुआत हो जाती है। फिर यहाँ पे आ रखा है कि भाई लॉकडाउन के चलते जो इकोनॉमी यहाँ पे लॉकडाउन था, मतलब पेंडेमिक के चलते लॉकडाउन जो लगाया गया था, उस कारण से जो डेटा सामने आए हैं वो बता रहे हैं कि बिल्कुल बीस सालों से ऐसे डेटा कभी सामने नहीं आया, इतनी गिरावट दर्ज की गई है। तीस प्रोडक्ट दो में गिरावट आई है, दो, दो ही ठीक है, केवल आयरन और है और एक फार्मास्यूटिकल है। फार्मास्यूटिकल में केवल zero point two five percent ही हुआ है। फिर कुछ आगे बातें स्टार्ट होगी, तो ये कुछ की पॉइंट्स हैं, इनकी मदद से आप लिख सकते हैं ना। आगे देखो, the trade collapse was not surprising as the spate of national lockdowns around the world have not only dented demand and investment but also severely disrupted global supply chains and shipping routes. तो कह रहा था ट्रेड कॉलेप्स, अब ट्रेड कॉलेप्स सब्जेक्ट है, वो जिसका वर्ब है, तो ट्रेड कॉलेप्स का मतलब ट्रेड में गिरावट, कॉलेप्स का मतलब धराशायी होना, गिरावट आना, तो व्यापार में जो गिरावट है वॉज नॉट सरप्राइजिंग, ये आश्चर्यजनक नहीं थी, ठीक है, वॉज थी नॉट नहीं, सरप्राइजिंग आश्चर्यजनक। अब सरप्राइजिंग यहाँ पे एडजेक्टिव है क्योंकि ट्रेड कॉलेप्स यहाँ पे नाउन है, तो इसको देखकर ये एडजेक्टिव लगाया गया है, कॉम्प्लीमेंट है इसका। एज द स्पेट, स्पेट का मतलब होता है बहुत भारी मात्रा में कोई चीज़ों का आना, बहुत बड़ी संख्या में होना। As the spate of national lockdowns, कारण कि बहुत बड़ी संख्या में लॉकडाउन्स चालू हो गए पूरे विश्व भर में, अराउंड द वर्ल्ड पूरे विश्व भर में। हैव नॉट ओनली डेंटेड, तो इस चीज़ ने, तो यहाँ पे इस चीज़ ने क्या किया भाई, जो स्पेट हुआ मतलब बहुत बड़ी मात्रा में, बहुत बड़ी संख्या में लॉकडाउन जो लगाए गए पूरे विश्व भर में, इसने ना केवल, नॉट ओनली लगा है, नॉट ओनली में देखो बट ऑल्सो लगा है, तो ना केवल इसने क्या किया, डेंटेड डिमांड एंड इन्वेस्टमेंट, ना केवल इसने मांग और निवेश को प्रभावित किया, डेंट का मतलब नुकसान पहुंचाना है यहाँ पे, है ना, कम करना है, तो ना केवल मांग और इन्वेस्टमेंट निवेश को प्रभावित किया, but also severely disrupted global supply chains and shipping routes, बल्कि इसने डिसरप्ट कर दिया, डिसरप्ट का मतलब बाधित करना है ना, मतलब डिस्टर्ब करना, अनसेटल करना, अपसेट कर देना। तो इसने जो ग्लोबल सप्लाई चेन्स है, मतलब वैश्विक आधार पर जो सप्लाई चेन आपूर्ति के लिए, सामान की आपूर्ति के लिए श्रृंखला चलती है, उसको भी इसने डिसरप्ट कर दिया, डिस्टर्ब कर दिया। एंड शिपिंग रूट्स, और जिस मार्ग से सामान भेजते हैं, शिपिंग का मतलब यही है, शिपिंग चार्जेस लगाते हैं ना जब ऑनलाइन सामान आप मंगाते हो, तो जिस मार्ग से आप भेजते हो उनको प्रभावित भी किया है। तो कह रहा है कि ट्रेड कोलैप्स जो आया, व्यापार में गिरावट आई, तो वो इतना सरप्राइजिंग नहीं है कि व्यापारिक गिरावट आई और कारण का पता ही नहीं, तो साफ साफ कारण का पता है। कारण क्या है कि भाई पूरे विश्व भर में लॉकडाउन चला, लॉकडाउन चला तो इससे मांग प्रभावित हुई और इन्वेस्टमेंट प्रभावित हुआ, निवेश नहीं आया। तो इतना ही नहीं हुआ बल्कि यहाँ पे ये भी हुआ कि ग्लोबल सप्लाई चेन भी यहाँ पे डिस्टर्ब हो गई और साथ में शिपिंग रूट्स भी प्रभावित हो गए। अब आगे कह रहा है India's exports however were already in a free fall. अब ये हाउएवर मतलब हालांकि, अब ये बात अलग है कि पूरे विश्व भर में गिरावट लगी, लेकिन ये लेखक कह रहा है कि हालांकि भारत के अंदर जो था ना, भारत में तो एक्सपोर्ट्स बिल्कुल फ्री हालत में, फ्री फॉल, फ्री में मुक्त रूप से गिर रहे थे। कहने का मतलब यहाँ हालत तो पहले से ही खस्ता चल रही थी। तब भारतीय एक्सपोर्ट्स की अगर बात करें, इंडियाज एक्सपोर्ट्स की अगर बात करें, तो हाउएवर हालांकि were already in a free fall, वो पहले से ही फ्री फॉल में थे, मतलब मुक्त रूप से इनमें गिरावट आ रही थी, ज़्यादा गिरावट आ रही थी। एक्सपोर्ट्स को देखकर वर का प्रयोग है। फिर कह रहा है the government's economic stimulus package in totality offered several reform, uh, commitments, improvements in the ease of doing business, along with some forbearance and a few sops for micro, small and medium enterprises, which are also export oriented units. तो the government's economic stimulus package, government का इकोनॉमिक आर्थिक स्टिमुलस पैकेज, गवर्नमेंट का जो आर्थिक, अ, पैकेज है, मतलब आर्थिक स्टिमुलस पैकेज है। स्टिमुलस पैकेज का मतलब क्या हो गया, राहत पैकेज या फिर प्रोत्साहन वाला पैकेज। इन टोटलिटी अगर संपूर्णता से बात करें तो ऑफर्ड, इसने ऑफर किया सेवरल रिफॉर्म कमिटमेंट्स। सेवरल मतलब अनेकों, रिफॉर्म मतलब सुधार वाले, कमिटमेंट प्रतिबद्धता। तो इन पैकेजेस में दिखा कि सरकार प्रतिबद्ध है, कुछ सुधार लाना चाहती है। Improvements in the ease of doing business, improvement मतलब सुधार, इन मतलब में, ईज ऑफ डूइंग मतलब व्यापार करने में आसानी, है ना, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में इंप्रूवमेंट लाना। अलॉन्ग विद सम फॉरबियरेंस, किसके साथ में, फॉरबियरेंस का मतलब यहाँ पे है कि जैसे कोई किसी को लोन दे दिया आपने और, और फिर लोन चुकाने के लिए आपकी एक डेडलाइन है कि लोन तो देना पड़ेगा, उसकी किस्त जमा करानी पड़ेगी। सरकार ने यहाँ पे मोहलत दी है कि कोई बात नहीं, कुछ समय और आपको दिया, आप थोड़े दिन बाद में लोन चुका सकते हो। And a few sops, few sops, sops का मतलब क्या है, जैसे मान लो कि कोई व्यक्ति आपसे संतुष्ट सरकार है और सरकार अब जनता संतुष्ट नहीं है कि सरकार ने जो इकोनॉमिक मेजर्स चले हैं वो सही हमारे लिए कारगर नहीं है, हमें और हेल्प चाहिए। अब सरकार क्या करेगी कि कुछ चीज़ें आपको दे देंगी ताकि आप थोड़ा सा संतुष्ट रहें। तो कुछ चीज़ें जो आपकी डिमांड चूंकि पूरी नहीं हुई थी पूरी, पूरी तरीके से, तो कुछ ऐसी चीज़ें दे दो जो है तो नहीं इसेंशियल, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अनइम्पॉर्टेंट है, इनसिग्निफिकेंट चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी आपको शांत करने के लिए, आपको अपीज करने के लिए वो चीज़ें दी जाती है, उसको बोलते हैं सॉप। एक प्रकार से ललचाने वाली वस्तु कह सकते हो। किसके लिए? एमएसएमई के लिए। एमएसएमई की फुल फॉर्म क्या है? Micro small and medium enterprises.
ये कह रहा है many of which are also export oriented units. अब ये जो एंटरप्राइजेस उसके लिए कह रखा है कि एमएसएमई जो है उनमें से अनेकों तो ऐसी है, मैनी ऑफ विच उनमें से अनेकों are also export oriented units, वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड है, मतलब वो इकाइयाँ हैं जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड है, मतलब उनका काम ही एक्सपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट से ही उनका पैसा आता है, ये चीज़ कह रहा है, ठीक है। मतलब ओरिएंटेड मतलब उस दिशा में काम करते हैं, कहने का मतलब ये। एक बार फिर से देख लीजिए, तो यहाँ इसने क्या बोला कि भी इंडिया, द गवर्नमेंट्स, यहाँ से पढ़िए, the government's economic stimulus package, government का जो आर्थिक प्रोत्साहन पैकेज है वो अगर संपूर्णता में बात करें तो यहाँ पे कई इसने रिफॉर्म कमिटमेंट्स ऑफर किए हैं, है ना। इन, इस पैकेज ने टोटलिटी के अंदर अनेकों रिफॉर्म कमिटमेंट्स, जो सुधार के जो प्रतिबद्धता है, वादा है सरकार का, उसको प्रस्तुत किया है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सुधार देखने को मिला है, है ना, व्यापार करना आसान है, इतना डॉक्यूमेंटेशन की जरूरत नहीं पड़ती। फिर कह रहा है कि इसके बाद में साथ साथ में यहाँ पे लोन चुकाने के लिए जो मॉर्गेज लोन कह सकते हो इसको, मॉर्गेज लोन में मोहलत दी गई है, और कुछ यहाँ पे लालच ललचाने वाली प्रलोभित करने वाली कुछ चीज़ें दी गई है, किसके लिए, एमएसएमईज के लिए। और वो एमएसएमई जिसमें से अनेकों एमएसएमईज तो ऐसी हैं जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स हैं। फिर कह रहा है however there was no explicit respite offered for exporters. इतनी चीज़ें हो गई, गवर्नमेंट ने सब कुछ ठीक किया, फिर भी हाउएवर मतलब फिर भी एडवर्सेटिव हो गया ये, है ना, विरोधाभासी हो गया। देयर वॉज, देयर से स्टार्ट करते हो तो इन्वर्जन लगता है, तो यहाँ देखो वॉज है और यहाँ एक्सप्लिसिट रेस्पाइट जो है ये नो एक्सप्लिसिट रेस्पाइट है, ये सब्जेक्ट हो गया। फिर भी यहाँ पे क्या है, एक्सप्लिसिट का मतलब बिल्कुल स्पष्ट, रेस्पाइट का मतलब होता है राहत, रेस्पाइट नाउन है, एक्सप्लिसिट एडजेक्टिव है, ठीक है। और मैंने इसको देखो डार्क कर रखा है क्योंकि ये कलर मैं करना चाह रहा था, कौन सा, ये कलर भी देना था इसको, और रेस्पाइट का मीनिंग भी बताना था, तो इसलिए मिक्स हो गया ये। रेस्पाइट यहाँ पे सब्जेक्ट है पहली बात तो, ठीक है ना, इसको देखकर वॉज लग रहा है क्योंकि इन्वर्जन में क्या होता है, बाद वाले सब्जेक्ट को देखकर वर्ब लगती है। दूसरा यहाँ पे रेस्पाइट का मतलब राहत है, ये भी आप नोट कर लीजिएगा, और वैसे आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, जो बच्चे पेड यूजर्स हैं उनको पीडीएफ में मिल जाएगा, और जो यूट्यूब पे देख रहे हैं वो नोट कर लो इन चीज़ों को। तो however there was no explicit respite, फिर भी हालाँकि कोई ज़्यादा यहाँ पे एक्सप्लिसिट रेस्पाइट नहीं मिला, को ज़्यादा मतलब यहाँ पे कोई कह सकते हो राहत नहीं मिली, स्पष्ट राहत नहीं मिली, ऑफर्ड फॉर एक्सपोर्टर्स मतलब अधिक राहत यहाँ पे ऑफर नहीं की गई, किसके लिए, एक्सपोर्टर्स के लिए, समझ रहे हो। There was no explicit respite offered, अब ये वॉज ऑफर्ड दे रखा तो पैसिव है, तो ये ऑफर नहीं की गई है और एक्सपोर्टर्स निर्यातकों के लिए। The Reserve Bank of India on May 22 did unveil a few measures including a special 15,000 crore liquidity facility for the Exim Bank for India and a 6-month extension for importers to complete outward remittance, uh, remittance. अब ये रिमिटेंस जो है, रिमिटेंस का मतलब होता है प्रेषित धन, सेंट मनी। जैसे विदेश में कोई व्यक्ति रह रहा है आपके परिवार का और वो आपको पैसे भेजता है तो वो रिमिटेंस है।
अब यहाँ आउटवर्ड रिमिटेंस है, इसका मतलब भारत में कोई व्यक्ति काम कर रहा है दूसरे देश का और भारत से पैसा बाहर जाएगा, तो ये आउटवर्ड रिमिटेंस है, प्रेषित धन को बोलते हैं, है ना। तो यहाँ कह रहा है the Reserve Bank of India, Reserve Bank of India से पहले द आता है। ऑन मई 22 डेट के पहले ऑन आता है, 22 मई को did unveil, unveil का अनावरण करना होता है। तो इसने आरबीआई ने क्या किया, 22 मई को अनावरण किया फ्यू मेजर्स, मतलब कुछ मेजर्स, कुछ कदम यहाँ पे स्टार्ट किए, कुछ स्टेप्स इसने लिए। इसमें एक कदम यहाँ पे ये था, एक स्टेप ये था कि including a special 15,000 crore liquidity facility, 15,000 crore की विशेष यहाँ पे नकदी सहायता है ना, सुविधा, किसके लिए, एग्जिम BANK. एग्जिम BANK का मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट BANK है, ई एक्स का मतलब एक्सपोर्ट है, I am का इंपोर्ट है, तो आयात निर्यात BANK है भारत का, उसके लिए। And a 6 month extension, और 6 महीने की यहाँ पे एक्सटेंशन मतलब बढ़ा दिया, एक्सटेंशन मतलब एक्सटेंड करने का प्रोसेस, 6 महीने बढ़ा दिए किसके लिए, इंपोर्टर्स के लिए, आयातकों के लिए। टू कंप्लीट आउटवर्ड रिमिटेंसेस की आपको जो पैसा भेजना है, आयातक है तो डेफिनेटली पैसा भेजेंगे बाहर, तो जो भी पैसा आपको भेजना है जहाँ से आप, जहाँ के लोगों ने आपको सामान भेजा है, तो उनके लिए कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे टाइम दिया, 6 महीने का एक्सटेंशन दे दिया। तो रिजर्व BANK ऑफ इंडिया ने 22 मई को कुछ यहाँ पे मेजर्स, कुछ स्टेप्स यहाँ पे चले हैं, उनका अनावरण किया गया है, जिसमें 15,000 करोड़ का एक तो कैश फैसिलिटी की बात ही कर रहा है एग्जिम BANK के लिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट BANK के लिए, और 6 महीने का एक्सटेंशन दिया गया इंपोर्टर्स को कि वो जो आउटवर्ड रिमिटेंस है, जो पैसा आपको भेजना है, तो 6 महीने का एक्सटेंशन दे दिया है, 6 महीना और दिया इनको। फिर कह रहा है for exporters the maximum permissible credit period from banks was extended from 12 months to 15 months for disbursements made up to July 31st 2020. Disbursement का मतलब वितरण होता है, पैसा देना, पैसा वितरित करना, उसको डिसबर्समेंट बोलते हैं। तो फॉर एक्सपोर्टर्स, इंपोर्टर्स के लिए तो ठीक आपने कर दिया 6 महीने का एक्सटेंशन। अब इंपोर्ट जो एक्सपोर्टर्स उनके लिए क्या किया है, जो maximum permissible credit period from bank, जो जो सबसे मतलब अधिक से अधिक परमिसिबल मतलब अनुमति योग्य, परमिशन के योग्य, क्रेडिट पीरियड का मतलब क्या हो गया, लोन वाली अवधि, फ्रॉम बैंक्स, BANK से जो लोन लिया है एक्सपोर्टर्स ने, उसकी जो सर्वाधिक जो एक परमिसिबल पीरियड है वो एक्सटेंड कर दिया गया, 12 महीने था पहले, अब 15 महीने, 3 महीने की छूट इनको दी। कुल मिला के बात यह है कि 6 महीने की छूट तो इंपोर्टर्स को है कि उनको जो पैसा चुकाना है 6 महीने बाद में चुका देना, 6 महीने की छूट मिली है, और निर्यातकों को टाइम मिला है 3 महीने का, ठीक है ना। तो यहाँ पे कह रहा है एक्सपोर्टर्स के लिए जो मैक्सिमम परमिसिबल क्रेडिट पीरियड है फ्रॉम बैंक्स, BANK से जो आप लोन लेने के लिए जो परमिसिबल पीरियड है, है ना, क्रेडिट पीरियड है, उसको एक्सटेंड कर दिया गया है 12 महीने से 15 महीने, 3 महीने बढ़ा दिया गया है। वो जो एक्सटेंडेड पैसिव वॉइस है वो लग रहा है इस पीरियड के लिए, ठीक है, ये सब्जेक्ट है। और for disbursement made up to July 31 2020, तो ये उसके लिए है जो पैसा देना था इनको 31 जुलाई 2020, समझ रहे हो। तो 31 जुलाई 2020 को यहाँ पे जो डिसबर्समेंट करना था, लोन इनको देना था, उसको 3 महीने का बढ़ा दिया है इसने, एक्सटेंड कर दिया है। बात समझ में आई क्या? एक बार फिर देख लो भी, आयातकों के लिए 6 महीने का दे दिया इसने। अब यहाँ जो एक्सपोर्टर्स हैं, जो maximum permissible credit period from banks was extended from 12 months to 15 months, तो सर्वाधिक जो परमिसिबल जो एक टाइम था ना कि क्रेडिट देने का, लोन देने का, उसको 12 महीने से बढ़ा के 15 महीने कर दिया है। किसके लिए? जो 31 जुलाई 2020 को यहाँ पे डिसबर्स करना था उसके लिए 3 महीने और बढ़ा दिया, कहने का मतलब। फिर कह रहा है 3 month credit extension for exporter was in fact now a new measure and had already been announced by the central bank on March 23। तो 3 महीने का जो ये क्रेडिट एक्सटेंशन है, लोन में जो ये बढ़ा दिया है 3 महीने, 12 से 15 महीने कर दिया है फॉर एक्सपोर्टर्स, किस निर्यातकों के लिए, वॉज, वॉज आ रहा है इसी एक्सटेंशन के लिए। ये इनफैक्ट वास्तव में नॉट अ न्यू मेजर, ये कोई नया मेजर नहीं था, कुछ नया स्टेप नहीं था, and had already been announced, और इसको पहले ही अनाउंस कर दिया गया था। ये पास्ट परफेक्ट का पैसिव बना दिया इसने हेड के साथ बीन लगा के, पहले ही इसको अनाउंस कर दिया था किसने, सेंट्रल बैंक ने, केंद्रीय बैंक ने ऑन मार्च ट्वेंटी थर्ड, तेईस मार्च को, ठीक है। तो 3 महीने का जो क्रेडिट एक्सटेंशन दिया है एक्सपोर्टर्स को, ये वास्तव में कुछ नया स्टेप नहीं था और इसकी घोषणा पहले ही केंद्रीय बैंक ने, आरबीआई को ही केंद्रीय बैंक बोलते हैं, प्रश्न आता है काफ़ी बार, बैंक एस्पिरेंट्स जानते हैं इस बात के बारे में। तो सेंट्रल बैंक, केंद्रीय बैंक, आरबीआई, ये एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। कब की बात है? 23 मार्च को पहले ही घोषणा हो गई थी, तो 22 मई को जो घोषणा करी है कुछ नया नहीं है मतलब ये। इसके बाद में कह रहा है कि so its repackaging 2 months later as a fresh move suggest policy makers are running short of ideas to prop up a key employment generating bulwark of the country's economic post liberalisation. Bulwark का मतलब सुरक्षा कवच है, जो सुरक्षा प्रदान करता है उसको बोलते हैं bulwark, protective gear you can say. So its repackaging 2 months later, तो इसका रीपैकेजिंग मतलब फिर से प्रस्तुत कर दिया। 2 महीने पहले आपने बात करी, वही आपने मई में आके बात कर दी, रीपैकेजिंग कर दी। लेटर का मतलब समय में बात के लिए 2 महीने बाद। एज ए फ्रेश मूव, एक फ्रेश मूव के रूप में, कि आपने तो ये दिखाया कि बिल्कुल फ्रेश मूव है, पहले हमने कभी बात ऐसी की नहीं, इस मूव में सजेस्ट, तो ये दर्शाता है, ठीक है ना। तो एक फ्रेश मूव के रूप में जो इसकी रीपैकेजिंग हुई है 2 महीने के बाद, एक बार फिर से इसको प्रस्तुत किया गया है कि दो, आपको 3 महीने का एक्सटेंशन दिया जाता है, जो कि घोषणा पहले ही 23 मार्च को हो चुकी थी। 2 मंथ्स के बाद आप फिर से ये घोषणा करते हो, तो ये दर्शाता है कि policy makers are running short of ideas, कि जो पॉलिसी बनाने वाले लोग हैं उनके पास आइडियाज़ अब कम पड़ रहे हैं। शॉर्ट ऑफ आइडियाज मतलब कमी पड़ रही है, शॉर्ट ऑफ का मतलब कमी पड़ना। टू प्रोप अप, प्रोप अप मतलब सहारा देना, सपोर्ट करना। अ की एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग बुलवाक, सपोर्ट किसको करना है? अ की मतलब महत्वपूर्ण, एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग मतलब रोजगार सृजन करने वाला, बुलवाक का मतलब सुरक्षा कवच, ऑफ द कंट्रीज इकोनॉमी देश की अर्थव्यवस्था का, पोस्ट लिबरलाइजेशन उदारीकरण के दौर के बाद, एक दौर जो उदारीकरण का आया था, लिबरलाइजेशन आया था, उसके बाद में एक प्रमुख सुरक्षा कवच इकोनॉमी को स्ट्रेंथन करने वाला सेगमेंट क्या है? एक्सपोर्ट है, है ना। तो एक्सपोर्ट एक सेगमेंट है और उसको आप स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, मजबूती देने के लिए आपको आइडिया चाहिए, लेकिन आइडियाज़ की कमी पड़ रही है। पता कैसे लगता है कि जो घोषणा आपने 2 महीने पहले करी थी वो घोषणा दोबारा कर दी, तो पता लग रहा है कि आपके पास आइडियाज़ तो अब नहीं बचे हैं।
इसके बाद देखो, in an employment extensive sector such as textile, garment exports which fell 16% between January and March fell 91% in April. तो एम्प्लॉयमेंट एक्सटेंसिव सेक्टर का मतलब है, इंटेंसिव सेक्टर का मतलब है जहां पे एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा मिलता है, जहां पे रोजगार बहुत ज़्यादा मिलता है। एम्प्लॉयमेंट रोजगार, इंटेंसिव का मतलब होता है इंटेंस करने, इंटेंस होता है ना, इंटेंस का मतलब क्या होता है, उग्र, बहुत तेज, शार्प, और इंटेंसिव जिसमें ये विशेषता हो, एडजेक्टिव बन जाता है। तो एक वो सेक्टर जैसे टेक्सटाइल सेक्टर है, कपड़ा उद्योग की बात कर रहे हैं, गारमेंट एक्सपोर्ट्स है, है ना, गारमेंट में कपड़ों का निर्यात है। तो ये जो सेक्टर है जहाँ पे रोजगार बहुत मिलता है लोगों को, अब यहाँ पे क्या कह रहा है, विच फेल, अब ये जो सेक्टर है ये यहाँ पे गिरावट आई है, कितनी, 16% की गिरावट आई है जनवरी से लेकर मार्च के बीच में, बिटवीन के साथ में एंड लगता है। और फेल 91% इन अप्रैल, और अप्रैल में गिरावट देखो 91%, समझ सकते हो कि लॉकडाउन का असर कितना था। जनवरी से मार्च के बीच में गिरावट तो थी लेकिन 16% ही थी, अब क्या गिरावट कितनी है, 91%। किसमें, गारमेंट में और टेक्सटाइल में। ये कौन से उद्योग हैं, ये वो उद्योग हैं जहां पे रोजगार बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलता है। फिर कह रहा है the outcome for May is unlikely to be any better and the World Trade Organization expects made flows to slip by better, uh, between 13% and 32% over 2020। तो ये अप्रैल के आंकड़े आ गए। अब लेखक कह रहा है कि अगर बात करो अब आउटकम फॉर मे, मई के लिए अगर बात करो रिजल्ट की, आउटकम का मतलब अपशॉट, बैकवॉश, कॉरोलरी, रिपरकशन, रिजल्ट, है ना। तो ये अगर परिणामों की बात करते हो आप मई के लिए, अनलाइकली का मतलब संभावित नहीं है, इसकी संभावना नहीं है कि टू बी एनी बेटर की इससे अच्छे परिणाम आएंगे, कोई संभावना नहीं है। तो जो परिणाम अप्रैल में आए हैं वैसे रिजल्ट आने वाला है मई में, कुछ बड़ी संभावना नहीं है कि कुछ यहाँ पे चेंज होने वाला है। And the World Trade Organization और डब्ल्यू टी ओ जो है एक्सपेक्ट्स ट्रेड फ्लोज, अब ये एक्सपेक्ट करता है, ये आशा रखता है ट्रेड फ्लोज टू स्लिप, कि जो ट्रेड फ्लोज है, व्यापार का जो फ्लो है, टू स्लिप बाई, वो मतलब खिसकेगा, गिरावट इसमें आएगी, कितनी, बाई मतलब तक, बिटवीन 13% एंड 32%, 13% से 32% के बीच ओवर 2020, 2020 के बाद भी अगर बात कर लीजिए, है ना। तो ये रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे कह रहा है कि भाई जो परिणाम है, जो 91% का यहाँ पे गिरावट दर्ज की गई है अप्रैल में, तो मई के लिए भी कोई संभावना नहीं है, कुछ अधिक हालत अच्छी हो जाएगी। और जो डब्ल्यू टी ओ है वो यहाँ पे इसकी ये मतलब एक्सपेक्टेशन है, इसकी आशा ये है, ये फिर सोच के बैठा है कि ट्रेड फ्लो जो है, व्यापार का जो फ्लो है, उसमें गिरावट आएगी 13% से 32% के बीच पूरे 2020 की बात कर लो। फिर कह रहा है the prognosis gets even murkier when one adds to this the new barriers on trade in medical and food supplies imposed by over 90 countries and an increasing tendency to look inward for essential supplies, as India is doing too with its emphasis on self-reliance. The prognosis, prognosis का मतलब क्या है?
प्रोग्नोसिस से मतलब होता है कि जो भविष्य में कोई भी संभावना बताते हो आप कि भविष्यवाणी करते हो एक प्रकार से कि भाई ये डेवलपमेंट हो सकता है, उसको प्रोग्नोसिस बोलते हैं। नाउन है क्योंकि द लगा हुआ है। तो जो भविष्य की संभावना है, भविष्य में क्या विकास की संभावना है, गेट्स इवन मर्कियर, मर्कियर का मतलब ग्लूमी हो जाना, ये मतलब और भी डिजमल या ग्लूमी हो चली है, है ना, मतलब संभावना विकास की जो है वो और भी धूमिल हो गई है, संभावना नहीं है। When one adds to this the new barriers on trade, जब कोई अगर ये देखता है या ऐड करता है इसके अंदर द न्यू बैरियर्स, नई जो बाधाएँ हैं, नए बैरियर्स हैं ऑन ट्रेड व्यापार पर, in medical and food supplies, चिकित्सा और जो फूड सप्लाईज है उसमें, इम्पोज्ड बाय ओवर 90 कंट्रीज, ये किसके द्वारा थोपा गया है सैंक्शन, ये प्रतिबंध, बैरियर्स, ये 90 से अधिक देशों के द्वारा थोपे गए हैं मेडिकल में और फूड सप्लाईज में। And an increasing tendency to look inward, और जो बढ़ती हुई प्रवृत्ति है, टेंडेंसी नाउन है, इंक्रीजिंग एडजेक्टिव है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, एन लगा हुआ है, आर्टिकल है, तो बढ़ती हुई प्रवृत्ति जो है टू लुक इनवर्ड मतलब अपने अंदर झांकना, अपने अंदर झांकने का मतलब आत्मनिर्भर बनना, कि दूसरा देश अब सहयोग नहीं करेगा, दूसरे देश में अगर मंगाओगे तो पैसा बहुत देना पड़ेगा, इसलिए खुद आत्मनिर्भर बनो, खुद यहाँ प्रोड्यूस प्रोडक्शन करो। तो ये कह रहा है कि जो टेंडेंसी है लुक इनवर्ड की फॉर इसेंशियल सप्लाईज, आवश्यक सामान के लिए, आवश्यक आपूर्ति के लिए, जैसे India is to in doing too with its emphasis on self reliance, जैसे कि भारत यहाँ पे कर रहा है, कैसे, एम्फेसिस ऑन सेल्फ रिलायंस, आत्मनिर्भरता पर जोर देके। एम्फेसिस नाउन है, नाउन अगर एम्फेसिस है तो ऑन लगेगा, एम्फेसाइज अगर होता, वर्ब होती तो यहाँ पे ऑन नहीं आता। तो कहना क्या चाह रहा है, एक बार रिपीट कर देता हूँ। ये कहना चाह रहा है कि जो प्रोग्नोसिस है, जो मतलब भविष्य में संभावना है विकास की, वो मतलब और भी यहाँ मर्कियर, मर्कियर मतलब और ज़्यादा यहाँ पे मर्की हो चली है, मर्की से मर्कियर बनता है, डिग्री कंपैरेटिव है, ये और अधिक यहाँ पे ग्लूमी हो चली है, डार्क हो गई है संभावना। जब कोई व्यक्ति यहाँ पे नए बैरियर्स जोड़ता है, है ना भाई, one when one adds to this, मतलब इस चीज़ में, इस कंडीशन में अगर कोई यहाँ पे नए बैरियर्स आ जाते हैं, नई रुकावटें आ जाती हैं, किस चीज़ के अंदर, उस व्यापार में जो मेडिकल और फूड सप्लाई से जुड़ा है, और ये किसके द्वारा बैरियर्स लगाए गए हैं, 90 से अधिक देशों के द्वारा। और यहाँ पे लगातार एक बढ़ती प्रवृत्ति ये भी है कि आत्मनिर्भर बनना है, जैसा कि भारत भी जोर दे रहा है इस बात पर। The country is again pitching, pitching का मतलब है लक्ष्य रखना, चाहना कि ऐसा हो जाए। तो again pitching to become an alternative investment destination for big global businesses in the hope that the COVID nineteen pandemic would prompt them to hedge their China depend dependent supply chains. देश मतलब भारत इज अगेन एक बार फिर से पिचिंग लक्ष्य रख रहा है to become an alternative investment destination. Bharat का लक्ष्य है बनने का, क्या बनने का, ऑल्टरनेटिव वैकल्पिक। एक होता है alternate, A L T E R N A T E, ये होता है एक छोड़कर दूसरा, मतलब एक प्रकार से एकांतर क्रम में, और ऑल्टरनेटिव होता है वैकल्पिक। तो भारत यहाँ पे एक वैकल्पिक डेस्टिनेशन बनना चाहता है निवेश की, कि चाइना में निवेश करते थे कंपनीज, वहाँ जाके सेटअप डाला हुआ था, अब चाइना को छोड़कर भारत में आ जाए, ये भारत की इच्छा है, भारत का लक्ष्य है। फॉर बिग ग्लोबल बिजनेसेस, किसके लिए? बड़े-बड़े वैश्विक बिजनेसेस के लिए। इन द होप, इस आशा में, दैट की द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, की जो कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी है, वुड प्रॉम्प्ट देम, प्रॉम्प्ट का मतलब प्रेरित करना, इंस्पायर करेगी उनको, किनको? जो निवेश और बिजनेसेस होंगे उनको, टू हेज, हेज का मतलब बचाना, है ना, बचाने का their China dependent supply chains, कि उनकी चाइना आधारित जो सप्लाई चेन्स हैं, कि चाइना में ही वो आपूर्ति करते थे सामान की, है ना। अब चाइना, चूंकि चाइना से ही बीमारी का उदय हुआ था, इस बीमारी का शुरुआत यहाँ से हुई थी, तो अब वो चाहेंगे कि वो चैन, सप्लाई चेन जो है वो बची रहे, उनका पैसा वैसे ही चलता रहे, उनका सिस्टम वैसे चलता रहे, तो वो एक ऑल्टरनेटिव डेस्टिनेशन की तलाश करेंगे और भारत वो डेस्टिनेशन बनना चाहता है। एक बार फिर रिपीट कर देता हूँ, कहना चाह रहा है कि भाई भारत जो देश है वो एक बार फिर से भारत का लक्ष्य है वैकल्पिक इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन बनना, कि निवेश के लिए एक डेस्टिनेशन बन जाना, बिग ग्लोबल बिजनेसेस के लिए, बड़े-बड़े वैश्विक व्यापारों के लिए। कारण है कि भारत की आशा है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जो है इसके कारण ये बिजनेसेस जो हैं वो प्रेरित हो जाएंगे कि वो अपने जो आपूर्ति चैन है जो चाइना के ऊपर डिपेंड थी अब तक, उसको बचाना चाहेंगे। फिर कह रहा है but investment moves are a longer term play, लेकिन लेखक कह रहा है कि इन्वेस्टमेंट मूव जो है, निवेश के जो कदम हैं, वो एक लॉन्गर टर्म प्ले है, लंबे समय का खेल है। मतलब कहने का मतलब इस पूरे एडिटोरियल में सारी बातें भारत के तो खिलाफ जाती हुई नजर आ रही हैं, ठीक है ना। But investment moves are a longer term play, लेकिन इन्वेस्टमेंट मूव जो हैं वो मतलब लंबे समय का खेल है। Meanwhile Indian exporters should not be caught on the back foot as bigger stimulus packages announced by other countries kick in to revive demand and give a minor fillip to international trade. तो कह रहा है मीन वाइल इसी दरमियान, इसके मतलब इस समयावधि के अंदर भारतीय एक्सपोर्टर्स को क्या नहीं करना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि भारतीय एक्सपोर्टर्स को मतलब पिछड़ जाएं, बैकफुट पर जब हों, बैकफुट का मतलब ये है कि फिलहाल हालत ख़राब है और ऐसी कंडीशन में इनको कोट ऑन का मतलब ये फंस जाएं, इनको पकड़ लिया जाए। क्यों? क्योंकि जो इससे बड़े जितने भारत ने स्टिमुलस पैकेज यहाँ पे घोषणा करी है भारत में, तो उससे बड़े पैकेज दूसरी सरकारें भी घोषित करने अपने देश के अंदर, तो उसके चलते चूंकि भारत के जो इकोनॉमिक पैकेज हैं, जो ये स्टिमुलस पैकेज हैं, उनसे बड़े पैकेज और देश भी घोषणा कर चुके हैं, तो उनके चलते कहीं ऐसा ना हो जाए इस दरमियान कि भारतीय एक्सपोर्टर्स जो हैं उनको मतलब यहाँ पे जो पहले से बैकफुट हैं अब वो यहाँ पे इनके जाल में फंस जाएं। और ये जो पैकेज है उनके बारे में कह रखा है कि अन्य देशों के द्वारा अनाउंस किए गए हैं। किक इन, ये किक इन किससे जुड़ा है? कोमा का महत्व है। यहाँ फिर से देखोगे मीन वाइल ये कोमा लगाया। Indian exporter should not be caught on the back foot as bigger stimulus packages, ये लगाया। फिर कह रहा है कि ये कह रहा है कि भाई अनाउंस्ड बाय अदर कंट्रीज, ये इसी के लिए है। Kick in to revive demand, kick in का मतलब होता है ब्रिंग अबाउट कह सकते हो, या फिर कह सकते हो कि भाई जैसे कम इनटू इफेक्ट कह सकते हो, है ना, कम इनटू इफेक्ट, प्रभावी होना। टू रिवाइव डिमांड का मतलब मांग को फिर से सक्रिय करना, रिवाइव का मतलब फिर से एक्टिवेट कर देना। And give a minor fillip, और एक हल्का फुल्का बूस्ट, फिलिप का मतलब बूस्ट, बूस्ट मिलना ऑन टू इंटरनेशनल ट्रेड, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को। तो अन्य देशों के द्वारा भारत से ज़्यादा बड़ा स्टिमुलस पैकेज घोषित किया गया है, है ना। Kick in to revive demand किसके लिए किया गया है? ताकि डिमांड जो है, मांग जो है बढ़े और एक माइनर फ्लिप मिले, एक छोटा मोटा एक बूस्ट मिले, है ना, एनकरेजमेंट मिले किसको? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को। तो ये कहना चाह रहा है। अब यहाँ पे स्टिमुलस पैकेजेस किक इन दे रखा है, यहाँ पे इस तरह से ध्यान पढ़ना है इसको। जो स्टिमुलस पैकेज यहाँ पे घोषित किए गए हैं, kick in caught on the back foot as bigger stimulus package announced by other countries kick in, अब यहाँ पे इसी के लिए है कि अन्य जो स्टिमुलस पैकेज बड़े पैकेज घोषित किए गए हैं वो यहाँ पे इफेक्ट में आएंगे डिमांड को बढ़ाने के लिए और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को फिलिप देने के लिए। अब अगर बात करें इसका टोन क्या है, तो पैसिमिस्टिक टोन इसका है, क्योंकि भारत के लिए भविष्य अंधकार में फिलहाल है। अगर चार पाँच दस महीनों की बात करें आप, तो उसमें लेखक ने कहा है कि भारत के लिए कोई आशा किरण नज़र नहीं आ रही है। अब बात करेंगे आज के वोकेबलरी की, आज के क्विज की, ये सब और देख लीजिए। तो ग्रामर और वोकेबलरी में पहला वर्ड देखो आज आप, इंड्यूस है। इंड्यूस का मतलब cause, bring about, produce, effect, generate, lead to, मतलब ये कह सकता है प्रेरित करना, कोई कारण, कोई काम होने का कारण बनना। दूसरा है ग्रिम, ग्रिम एडजेक्टिव है, ग्रिमेस्ट देखा था हमने, dismal, bleak, gloomy, depressing, depress करने वाला, तनाव पैदा करने वाला, या फिर कहें कि एकदम पैसिमिस्टिक हो और डिजमल हो, उदासी भरा हो, मतलब कुछ अच्छा नहीं है उसका मतलब ग्रिम है, ग्रिम है। डिसरप्ट का बाधित करना होता है, तो डिस्टर्ब, अनसेटल, अपसेट या डैमेज, किसी चीज़ को डिस्टर्ब करना, मतलब कोई चीज़ ठीक चल रही है, स्मूथ चल रही है, उसमें डिस्टर्बेंस पैदा कर दिया तो डिस्टर्ब कर दिया। डिसबर्समेंट का मतलब पेमेंट है, भुगतान है, पैसा वितरण है। मर्की का मतलब डार्क, ग्लूमी, डिजमल, चीयरलेस, ये वैसा ही है जैसा कि हमने पढ़ा था ना ऊपर, ग्रीम, इसका सिनोनिम है। प्रॉम्प्ट का मतलब इंड्यूस करना है, प्रॉम्प्ट का इंड्यूस करना है, तो जो हमने इंड्यूस का पढ़ा वो इसका सिनोनिम हो गया, ठीक है ना, प्रेरित करना। हैज का मतलब सुरक्षा देना होता है, तो प्रोटेक्ट, सेफगार्ड, गार्ड, बचाना, सुरक्षा देना। किक इन का मतलब कम इनटू इफेक्ट या और ऑपरेशन, मतलब इफेक्ट या ऑपरेशन में आना, संचालित होना, प्रभावी हो जाना। फिलिप का मतलब है स्टिमुलस, बूस्ट, स्पर, प्रोड, ये सब मतलब है, मतलब प्रोत्साहन, एनकरेजमेंट। राइज और रेज में डिफरेंस क्या है, तो राइज, रोज, रीजन, बढ़ना, उठना, वृद्धि करना। रेज का रेज्ड, रेज्ड, बढ़ाना, उठाना। थैंक्स टू का मतलब होता है owing to, as a result of, duty, due to या फिर बाई वर्च्यू ऑफ, किसी के कारण।
रिवीजन में आफ्टरमैथ का मतलब परिणाम है, इनोक्यूअस का मतलब हानि रहित है, हार्मलेस है, डायर का मतलब आप कह सकते हो भयानक, और इन द फेस ऑफ का मतलब जब सामना होता हो किसी चीज़ से, और कॉन्ट्राबैंड का मतलब जो गैर कानूनी हो। तो आफ्टरमैथ का परिणाम है तो परिणाम के लिए अपशॉट, ये तो समझ जाना चाहिए, बहुत बार मैंने रिपीट कर दिया है। इनोक्यूअस का हानि रहित है तो हार्मलेस, डायर का भयानक है terrible, in the face of का व्हेन कन्फ्रंटेड विद है, और कॉन्ट्राबैंड का इलिसिट है, गैर कानूनी है। फिर वोकेबलरी ड्रिल में देखो मर्की है, मर्की हम पढ़ के आए हैं अभी, मर्की ग्रिम को बोलते हैं, ठीक है, डार्क ग्लूमी ये सब। हेज का मतलब सुरक्षा देना, प्रोटेक्ट करना है। प्रोग्नोसिस का मतलब भविष्य में जो आप कह सकते हो कितना डेवलपमेंट होगा उसके बारे में सोचना है। बुलवाक का मतलब सुरक्षा कवच है। सेल्वेज का मतलब बचाना है। तो पहला तो हमने ले दिया है सेल्वेजिंग करके कि after the fire there wasn't much furniture left worth salvaging. तो आग लगने के बाद में ज़्यादा फर्नीचर बचा नहीं था कि उसको बचाया जा सके, जलकर राख हो गया था पूरा furniture. You can dash against redundancy और इलनेस विद इंश्योरेंस। तो आप इंश्योरेंस के साथ, इंश्योरेंस से क्या होता है, आप चीज़ों को सुरक्षित करते हो। तो आप रिडंडेंसी जो मतलब फालतू चीज़ें होती है, आवश्यकता से अधिक, उसको रिडंडेंसी बोलते हैं। तो यही हो समझ लो आपकी जैसे इलनेस बीमारी है, बीमारी से सुरक्षा है, इंश्योरेंस से सुरक्षा देने को क्या बोलते हैं, हेज बोलते हैं, तो हेज आ जाएगा क्योंकि वर्ब चाहिए ना, कैन मॉडल है तो वी जीरो लगेगा, बेस फॉर्म लगेगी। The security forces are a dash against the breakdown of society. तो सिक्योरिटी फोर्सेस सुरक्षा बल जो हैं वो एक सुरक्षा कवच है, है ना। जब कभी सोसाइटी का ब्रेकडाउन हो, सोसाइटी मतलब टूटे या सोसाइटी में झगड़े हो, कुछ भी हो, कुछ भी मतलब आपदा आए उस पर, तो उस समय सुरक्षा कवच, सुरक्षा कवच को बुलवाक बोलते हैं। क्योंकि नाउन चाहिए तो ए बुलवाक सही है। The sky was dash, sky ऐसा था और थोड़ी थोड़ी छोटी मोटी बूंदाबांदी हो रही थी, तो यहाँ पे हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो रही थी, स्काई क्या था, डार्क था, डार्क था तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मर्की आ जाएगा, है ना। इसके बाद देखो कुछ यहाँ पे क्वेश्चंस हैं, जो कि आज अंतिम सेशन होता है फ्राइडे को इस वीक का, तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको आज वन कॉमन एरर के दिए हुए हैं। Why on earth has he not come, कोई गलती नहीं है, नो एरर है, ठीक है, क्योंकि ऑन अर्थ होता है, वैसे द अर्थ है, लेकिन ऑन अर्थ ये एक फिक्स फ्रेज है, यहाँ पे द नहीं लगता। Yesterday it rained like cats and dogs, तो कल बारिश हुई और भारी बारिश हुई, तो यहाँ पे कैट्स एंड डॉग्स के पहले लाइक नहीं लगेगा, ये सुपरफ्लुअस होता है, लाइक हटा दोगे तो भी अर्थ निकल जाएगा, तो C. I would request you, request to you नहीं आएगा, मैं आपसे निवेदन करूंगा टू कंसीडर माई एप्लीकेशन कि आप मेरे आवेदन पर ध्यान दो, and grant me a job, और मुझे एक जॉब दो, एज अर्ली एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। अर्ली की जगह सून भी लगा सकते हैं आप। Each of these boys plays, each of these में क्या होगा, सिंगुलर लगेगा तो प्लेज आएगा। ईच ऑफ दीज, क्योंकि ईच यहाँ पे सब्जेक्ट है, ईच को देखकर सिंगुलर वर्ब आएगी तो प्लेज आएगा। No one of his lectures have been, have ever been printed, तो कह रहा है not one of his lectures, जो लेक्चर्स उसने, जो भी है ना लेक्चर्स उसने प्रोवाइड किए हैं उनमें से एक भी लेक्चर को यहाँ पे प्रिंट नहीं करवाया गया, तो एक के लिए यहाँ पे क्या आएगा, हैज। ईदर सोहन और हिज फ्रेंड्स, तो इधर और में क्या होता है, और वाला और के बाद वाले को देखते हैं, तो फ्रेंड्स को देखकर यहाँ पे क्या लगाएंगे, आर लगाएंगे।
फिर कह रहा I don't suppose anyone will volunteer will they, कोई गलती नहीं है, नो एरर। अब आप पूछोगे दे कैसे आ गया, तो याद रखना ये जो इंडेफिनिट प्रोनाउन होते हैं any one, no one, some one, इन सब में क्या है, क्वेश्चन टैग जब बनाते हो ना तो इसको प्लूरल मानते हो। वैसे तो सिंगुलर ही होते हैं लेकिन क्वेश्चन टैग में इनको प्लूरल ही मानते हैं। I am looking forward, look forward में टू लगता है, इसका मतलब बेसब्री से कोई चीज़ का इंतजार अगर आप करते हो तो लुक फॉरवर्ड टू, आपका आंसर होगा B. Can you cope up with all this work, तो कोप अप नहीं होता है, कोप विद ही होता है, सामंजस्य बैठाना, हार्मोनाइज करना, तालमेल बैठाना। तो क्या आप इस काम के साथ तालमेल बैठा सकते हो, उसने पूछा। He served as president of the Lions Club since 15 years, 15 years period of time है, तो यहाँ पे सिंस नहीं आएगा, 4 आएगा, 15 सालों से। अगर कोई ईयर का नाम दे रखा होता 2005, 2010 ऐसा कुछ, तो फिर डेफिनेटली हम क्या लगाते, सिंस लगा देते। तो ये था आज का सेशन, मुलाकात होगी अब अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार। जो पेड यूजर्स हैं उनके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं वो हम देखेंगे। So thank you very much for watching the video. YouTube viewers के लिए देखते रहें, जुड़े रहें, शेयर करते रहें।